हेलो किसान भाइयों, नमस्कार। कैसे हैं आप? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे, बहुत अच्छे से ग्रो करते होंगे। YouTube channel smart fish farming में आप सभी का स्वागत है। मैं मत्स्य पालक, आपका दोस्त, आपका भाई आशीष यादव। किसान भाइयों, जैसा कि मैंने कल के Video में बताया था कि पर एकड़ IMC Indian major carp rohu katla mrigal को पालने में कितना खर्चा होता है और कितना फ़ायदा होता है, ये Video हमने बनाया था। तो उसी सीरीज की आज की Video है कि एक एकड़ के तालाब से हमें कैटफिश फैमिली की एक मछली है फंगासियस, जिसको हम बैकी, प्यासी, जासर, पंकज इस तरीके से और भी नामों से जानते हैं। तो इसका क्या लागत है पर एकड़ और क्या बेनिफिट है, मैक्सिमम क्या कमा सकते हैं, मिनिमम क्या कमा सकते हैं, ये सारी चीज़ें आज के Video में हम आपको बताएंगे। वो किसान भाइयों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, मेरे Video को आप पहली बार देख रहे हैं, तो प्लीज़ हमारे YouTube channel smart fish farming को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आपको Video के माध्यम से मछली पालन से संबंधित इसी तरह नई नई जानकारियाँ आप सबके साथ शेयर करते रहेंगे। तो किसान भाइयों, बने रहिए Video के अंत तक। चैनल के एक छोटे से इंट्रो के बाद फिर आप सबको हम डिटेल से बताते हैं कि फंगासियस मछली को पालने में आ, कितना खर्चा होता है, कितना बेनिफिट होता है, एक मछली को एक केजी करने में क्या खर्चा आता है, ये सारी चीज़ें आपको हम आगे बताते हैं। तो किसान भाई, चलिए हम आपको इस व्हाइट बोर्ड पे बताते हैं कि फंगासियस मछली पालने में कितना खर्चा होता है, कितना इन्वेस्टमेंट होता है और हम उसमें कितना फ़ायदा कमा सकते हैं। फंगासियस, जिसको हम पंगास, बैकी, प्यासी, जासर, पंकज, <clears throat> देखिए ये फंगासियस मछली का नाम है। <clears throat> तो अगर हमारा वन एकड़ का पाउंड है, चार हज़ार स्क्वायर फीट स्क्वायर मीटर और तिरालीस हज़ार पाँच सौ साठ स्क्वायर फीट का तालाब है, यानी कि एक एकड़ का तालाब है। ठीक है, एक एकड़ का तालाब है। तो अगर हम इसमें <coughs> खर्चा जोड़ें तो कौन कौन सा जुड़ता है? First, second, third, fourth, fifth.
सीड कास्ट कल भी हमने आपको बताया था, feed cost, electricity cost, labour cost, medicine cost, ठीक है। ये पांच चीजें आपको जोड़ के बताया था। तो फंगासियस मछली को तैयार करने में आप अराउंड फिगर मान के चलिए, फंगासियस मछली को तैयार करने में आपका अराउंड फिगर के आस माने तो आपका 65 टू 75 पर केजी पर ठीक है। फंगासियस मछली को पालने में पैंसठ रुपये से लेकर के पचहत्तर रुपये पर केजी, यानी अगर एक fish, one fish equal to one K G equal to sixty five to seventy five, पैंसठ रुपये से लेकर के पचहत्तर रुपये तक खर्चा होता है। अब आप लोगों को एक लोग एक चीज़ नहीं समझ में आता होगा, ये पैंसठ से पचहत्तर क्यों है, कोई चीज़ें सेम क्यों नहीं, जैसे केवल पचहत्तर, ना पैंसठ हो ना पचहत्तर हो, सत्तर हो। तो ये इसलिए क्योंकि डिपेंड करता है कि आप MachliPalan, बहुत सारी बातें डिपेंड करता है किस एरिए में करते हैं, वहाँ का एनवायरनमेंट कैसा है, आप आ, किस प्रकार से करते हैं, सिस्टमेटिक तरीके से करते हैं या नॉन सिस्टमेटिक तरीके से करते हैं, फीड किस कंपनी का देते हैं, मेडिसिन किस कंपनी का देते हैं, फीड कितने परसेंटेज में देते हैं, तालाब की डेंसिटी क्या है। तो इस टाइप की बहुत सारी बातें होती हैं जो ये रेट फ्लक्चुएट होता है पैंसठ से सत्तर रुपये। तो अब इन्वेस्टमेंट की बात करें कि इन्वेस्ट कितना आएगा एक एकड़ में, तो एक एकड़ में अगर हम हाई डेंसिटी, अगर हम हाई डेंसिटी में पालें तो अराउंड फिगर बीस हज़ार बच्चा पड़ता है। अधिक से अधिक पर एकड़ बीस हज़ार फंगासियस के बच्चे पड़ते हैं एक एकड़ में। तो अगर एक मछली का <clears throat> हमारे एक मछली के ऊपर पैंसठ रुपये खर्चा आता है तो पैंसठ गुणे बीस हजार, ठीक। तो सीधे सीधे अब कितना हो गया, पैंसठ दूना, देखिए पैंसठ, तो एक मछली के ऊपर पैंसठ रुपया, तो बीस हजार मछली के ऊपर कितना आएगा, तो पैंसठ दूना एक सौ तीस, छः दूना बारह, एक तेरह, एक सौ तीस, अब बचा चार जीरो, चार, कितना हो गया? इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, तेरह लाख रुपया खर्चा आएगा अगर आप पैंसठ रुपये में फंगासिस को तैयार करते हैं तो पर एकड़। ठीक, अगर आप पचहत्तर रुपये में तैयार करते हैं तो सात दूने चौदह पंद्रह गुणे बीस हजार, तो इक्वल टू आपका हो गया पंद्रह हजार, पंद्रह लाख। इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, पंद्रह लाख। अगर पैंसठ पे तैयार करेंगे तो तेरह लाख इन्वेस्ट आएगा, सत्तर पे करेंगे तो पचहत्तर पे करेंगे तो पंद्रह लाख आएगा, सत्तर पे करेंगे तो चौदह लाख आएगा, है ना। तो इस हिसाब से होगा। तो इन्वेस्टमेंट आपका कितना हो गया, तेरह लाख रुपए से लेकर के पंद्रह लाख रुपए अगर आप अच्छे से फार्मिंग करेंगे। और ये बैलेंस अट्ठारह बीस हो सकता है, उन्नीस बीस नहीं, अट्ठारह बीस फ्लक्चुएट हो सकता है, उसके पीछे बहुत सारी बातें डिपेंड करती हैं। ठीक, अगर आप इसकी बेनिफिट की बात करें तो ये मछली आपकी अराउंड फिगर नब्बे टू सौ, नब्बे रुपये से लेकर के सौ रुपये पर केजी के हिसाब से आपकी होलसेल होती है। लगभग मैक्सिमम अस्सी परसेंट पूरे इंडिया का मार्केट का रेट है, नब्बे रुपये से लेकर के सौ रुपये पर केजी। तो अगर हम बीस हज़ार मछली तैयार करते हैं तो बीस हज़ार मछली अगर हम तैयार करते हैं, बीस हज़ार गुणे नब्बे, नौ दूना अट्ठारह, अट्ठारह इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख दस लाख, अट्ठारह लाख। अगर हम नब्बे रुपये में तैयार करेंगे तो अट्ठारह, नब्बे में बेचेंगे तो अट्ठारह लाख में बिकेगी, और सौ में बेचेंगे तो सीधे सीधे बीस लाख में बिकेगी। ठीक है, तो अगर हम नब्बे रुपये में बेचेंगे तो हमारा तेरह लाख रुपए में इन्वेस्ट हुआ है, अट्ठारह में बेचेंगे तो पाँच लाख रुपया बचेगा। अगर हम पैंसठ रुपया तैयार करके सौ रुपये में बेचेंगे तो सात लाख बचेगा। ये सिक्स मंथ का कल्चर है, देखिएगा सिक्स मंथ, ठीक है, ये सिक्स मंथ का कल्चर है। और अगर हम पचहत्तर रुपये में तैयार करेंगे, ठीक है, तो आपका पंद्रह लाख होगा तो तीन लाख रुपया बचेगा, अठ नब्बे में बेचेंगे। और अगर सौ में बेचेंगे तो पाँच लाख रुपया बचेगा। अगर सत्तर में तैयार करेंगे तो अट्ठा नब्बे में बेचेंगे तो चार लाख बचेगा, और अगर बीस में बेचेंगे तो छः लाख बचेगा। तो अराउंड फिगर आप मान के चलिए तीन लाख रुपए से लेकर के छः से सात लाख रुपए तक आप पर एकड़ फंगासियस मछली का पालन करके कमा सकते हैं। तो कमा सकते तो इतना आसान नहीं है जितना आसान मैंने बताया, जितने आसानी से मैंने बता दिया बोर्ड पे उतना आसान नहीं है कमाना। उसके लिए आपको पूरी नॉलेज चाहिए, बीच में आपके मछली को डिजीज लग गया और कोई दिक्कत हो गया, है ना, ऑक्सीजन शॉर्टेज हो गया, डेथ हो गया, आपको मोर्टेलिटी भी बचाने हैं क्योंकि बीस हज़ार बच्चों में हमने एक मोर्टेलिटी भी नहीं जोड़ी है, है ना। तो इसलिए इस नाते इतना आसान नहीं, आपको अच्छे से नॉलेज लेना है। अगर आप फंगासिस का पालन करना चाहते हैं तो मैं ये कहूँगा पहले आप आईएमसी कार्प से पालन स्टार्ट करें और धीरे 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 फंगासिस करें। और देखिए फंगासिस मछली पालन के लिए हाफ एकड़ का पाउंड सबसे बेस्ट होता है। मैंने इसमें एक एकड़ बताया, लेकिन हाफ एकड़ का पाउंड सबसे बेस्ट होता है पालन की दृष्टि से। मैंने कमाई की दृष्टि से एक एकड़ से कैलकुलेशन कराया, लेकिन अगर आपको पालन करना तो हाफ एकड़ का तालाब बहुत बेस्ट होता है, क्योंकि फंगासिस मछली वायु सांसी मछली होती है, इसे पानी में घुलित ऑक्सीजन की, डिजॉल्व ऑक्सीजन की जरूरत थोड़ा कम पड़ती है बाकी मछलियों के मुकाबले, तो इसी के नाते इसको हाई डेंसिटी में पाला जा सकता है। क्योंकि एक कहावत है कि कैटफिश फैमिली की जितनी मछलियाँ उसे आप पूरी हाई डेंसिटी पे पालन कर सकते हैं, तो ये फंगासिस मछली भी कैटफिश फैमिली में आती है। तो किसान भाइयों, आशा करते हैं कि ये वीडियो देख करके आपको 100% श्योरली समझ में आ गया होगा कि फंगासिस मछली पाल के हम आ, कितना पैसा अराउंड फिगर कमा सकते हैं। और देखिए इसके साथ साथ एक चीज़ और भी है कि मार्केट, मार्केटिंग, मार्केट भी रहना चाहिए आपका। अगर आप मार्केट नहीं बनाए, पहले से मार्केट नहीं बनाए हुए हैं, तो आपको फंगास मछली बेचने में बहुत दिक्कत होता है, क्योंकि हर जगह इसका प्रोडक्शन हो रहा है। और इसे आप जब ठंडी में रखेंगे तो बहुत दिक्कत होगा। टेम्परेचर 20 डिग्री से जब नीचे आता है, 15 डिग्री 14 डिग्री आता है, तो फिर फंगासिस मछली की मोर्टेलिटी होने लगती है, मरने लगती है। तो इसे ठंडी में जनवरी 15 दिसंबर से पहले बहुत सारे लोग बेच देते हैं। तो आपको ये भी देखना है कि हम बेच पाएंगे, एक एकड़ में 20 टन प्रोडक्शन होगा तो क्या 20 टन मछलियों को हम आसानी से बेच लेंगे या नहीं बेच लेंगे, मैनेजमेंट कर लेंगे नहीं कर लेंगे, इन सारों चीज़ों पे पूरी तरीके से कैलकुलेशन करके तभी आप कोई कदम उठाइएगा, ना कि मेरे वीडियो बनाने से मैंने वीडियो बनाया बता दिया 3 लाख रुपए से लेकर के 7 लाख रुपए आप कमा सकते हैं, तो आपके दिमाग में चलो 7 लाख नहीं कमाएंगे, ठीक है, चलो 7 लाख नहीं कमाएंगे, उन्होंने सबसे कम बताया 3 लाख रुपए, 3 तो कमा सकते हैं, ऐसा नहीं है आप 30,000 भी नहीं कमा सकते हैं अगर आप तरीके से नहीं करेंगे, आपको तरीका नहीं मालूम है, आप कहीं ट्रेनिंग वगैरह नहीं लिए हैं तो ठीक है। तो इतना अचानक कदम मत उठाएगा फंगासिस के बारे में। ये मैंने उनके लिए बताया जो फंगासिस मछली के बारे में अच्छे जानते हैं, पालन के बारे में जानते हैं। तो किसान भाइयों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और हमारे YouTube channel smart fish farming को सब्सक्राइब जरूर करें, हमें सपोर्ट करें, जिससे कि हम आप सबके लिए मछली पालन से रिलेटेड नई नई जानकारी आप सबके सामने लाते रहे, आपका knowledge day by day gain करता रहे, आप एक अच्छे मत्स्य पालक, सुदृढ़ मत्स्य पालक बन के उभरे। और किसान भाई, अगर आप मछली पालन की ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो आप हमारे व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सअप नंबर है six three eight six zero eight two seven zero four. अगर इसको हम हिंदी में कहें तो तिरसठ छियासी जीरो बयासी सात सौ चार।
तो किसान भाइयों, अभी के लिए हम आपसे विदा लेते हैं। कल एक मछली पालन से रिलेटेड नई जानकारी लेकर के आप सबके सामने फिर उपस्थित होंगे। तो अभी के लिए नमस्कार।